हमने विंड करंट्स के कॉन्सेप्ट को देखा है और वे पृथ्वी पर क्लाइमेट और वेदर को कैसे प्रभावित करते हैं। इस लेसन में चलिए हम उस दूसरे फैक्टर को देखें जो पृथ्वी पर क्लाइमेट और वेदर के पैटर्न्स को प्रभावित करता है। क्या आप जानते हैं कि बारिश कैसे होती है? Monsoon Winds बारिश लाते हैं। जी हाँ। और Monsoon Winds कैसे बनती हैं? क्या वे हवाओं से अलग हैं जो आमतौर पर पृथ्वी के सरफेस पर उड़ती हैं? चलिए पता लगाते हैं। हम पहले ही देख चुके हैं कि जब जमीन की सतह से ऊपर हवा गर्म होती है और ऊपर उठती है तो पास के समुद्र या महासागर के ऊपर की हवा जमीन की ओर बढ़ने की कोशिश करती है। दो एरियाज के प्रेशर में इस अंतर के कारण विंड्स होती हैं। अब सोचिए कि इक्वेटर पर यह रीजन जो कि पानी से घिरा हुआ है, गर्मियों के दौरान गर्म हो जाता है। हीट के कारण एयर ऊपर उठने लगती है। क्या आपको नहीं लगता अब इसके कारण लैंड पर एक लो प्रेशर जोन बन जाएगा? इस वॉइड को भरने के लिए पानी के ऊपर जो ठंडी एयर है वो अंदर आ जाएगी। इस प्रकार समुद्र या महासागर से उत्पन्न होने वाली ठंडी घनी हवा जिसमें मॉइस्चर होता है वो पृथ्वी के सरफेस के ऊपर से गुजरती है। ये मॉइस्चर से भरी हवाएं बारिश लाती हैं जिसे Monsoon Winds कहते हैं। इन विंड्स का बनना और प्रेसिपिटेशन जो कि बारिश है, नेचुरल वाटर साइकिल का एक हिस्सा है। बारिश का मौसम न सिर्फ लोगों के लिए खुशियां लाता है बल्कि पौधों, फसलों और अन्य जानवरों के लिए भी खुशियां लाता है। हालांकि ये कुदरती फिनोमिनन एक आपत्ति में भी बदल सकता है। जी हाँ, बहुत ज्यादा बारिश बाढ़ ला सकती है। ऐसे बहुत से नेचुरल डिजास्टर्स हैं जो जीवन के लिए खतरा पैदा करते हैं। चलिए इनमें से कुछ को आने वाले videos में देखें।